Om Shanti. अनुभव किया? अनुभव किया? जब हम ऐसे संकल्पों को बार बार स्वयं की स्मृति का हिस्सा बना लेते हैं तो शुरू में आपको ऐसा लगेगा, जब आप शुरू करेंगे, कि मैं ऐसी हूं तो नहीं जो मैं लिख रही हूं। तो शुरू में आपका मन विरोध दर्ज करेगा। आप लिख ये रहे हो कि मैं सहयोग और प्रेम की अवतार हूं, लेकिन जो मेरा कर्म हो रहा होगा कई बार वो विपरीत हो रहा होगा। लेकिन जब आप इसको बार बार रिपीट करते जाओगे, रिपीट करते जाओगे, रिपीट करते जाओगे और इतनी बार रिपीट करोगे कि ये नेचुरल रूप में आपकी स्मृति में टिक जाएगा। तो अब जब कभी भी ऐसी परिस्थिति पैदा होगी कि जिसमें आप प्रेम या सहयोग ना भी दे पा रहे हो, तो आपका मन आपसे ये कहेगा कि तूने याद तो ये रखा है, तेरी स्मृति में तो ये है कि तू प्रेम और सहयोग का अवतार है, तो तू किसी को असहयोग कैसे कर सकता है। उस समय फिर मेरा मन मेरे व्यवहार का विरोध करना शुरू कर देगा, क्योंकि मैंने, देखिए, व्यवहार मन के विचार और भावनाओं से आता है, हाँ या ना? जो आपका स्थूल में व्यवहार होता है, जो कर्मणा होती है, वो आपकी किस पे डिपेंड करती है? मनसा पे, इंटेंशन पे, हाँ या ना? हाँ या ना? सोचो भावना पे। तो इसका मतलब क्या है कि पहले मुझे किसको बदलना पड़ेगा? सोच और भावना को। कर्म बाद में बदलेगा। और शुरू में जब मैं सोच और भावना को बदल रही होंगी तो मेरा मन उस बदलने का विरोध कर रहा होगा और वो मेरे कर्म का सपोर्ट कर रहा होगा। और तभी बहुत मुश्किल होता है कि जब कभी हमारे मन में तो आता है कि मुझे अच्छा बनना है, लेकिन क्योंकि मेरा मन पुरानी धारणा के अनुसार मेरे कर्म का सपोर्ट कर रहा होता है, इसीलिए आदत नहीं बदल पाती है। और अब ध्यान से समझिएगा जो बात आगे मैं कहने जा रहा हूं। लेकिन अब मैंने धीरे धीरे मुझे पता चला कि ये मन ही मेरे कर्मों को नहीं बदलने देता, ये मन ही मेरी आदतों को नहीं बदलने देता, तो क्यों ना पहले मैं मन को ही बदलूं।
तो मैंने सबसे पहले क्या जिम्मेवारी उठा ली अब? उस जड़ को बदलने की, बीज को बदलने की। अब मैं हमेशा आपको एग्जांपल देता हूं, बीज क्या है? जानकारियां। बीज क्या है? आपके विचार। बीज क्या है? आपकी भावनाएं। तो जानकारी से विचार बदले, विचार से भावनाएं बदली। तो अभी ये जो आपको दी गई है कमेंट्री, ये क्या है? सिर्फ जानकारी है। कब तक ये जानकारी है? जब तक ये जानकारी आपका विचार ना बन जाए। कोई भी जो कमेंट्री होती है, चाहे आप लिखो चाहे कोई और दे, जब तक वो आपके जीवन में अपनाई नहीं गई तब तक वो सिर्फ एक जानकारी मात्र है। जिस दिन जानकारी आपका विचार बन जाएगी, फिर प्रयोग में करते करते वो आपका भाव बन जाएगी। तो सबसे बड़ी बात क्या है, अगर मैंने केवल जान लिया कि ये अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए, ये इंफॉर्मेशन है, लेकिन जब इंफॉर्मेशन सोच बन जाए, मन का संकल्प बन जाए, कुछ लोग बोलते हैं संकल्पों में दृढ़ता लाओ, उससे पहले तो संकल्प लाओ, संकल्प को पहले भाव बनाओ। जब आपका संकल्प आपका भाव बन जाएगा तो दृढ़ता चुटकी में आ जाएगी। दृढ़ता की शक्ति ना आने का कारण क्या होता है? मेरे भाव और मेरे कर्म एक दूसरे का विरोध कर रहे होते हैं। जिस दिन मेरे भाव और मेरे कर्म एक दो की सपोर्ट में खड़े हो गए, उस दिन ये आसान हो जाएगा। लेकिन भाव मेरे कर्म की सपोर्ट कब करेगा? जब भाव की इंटेंसिटी हाईएस्ट हो जाएगी। आप खुद देखो, चेक करो, आपको अनुभव भी होगा। जो भाव आपके मन पे भारी हो जाता है, आप वही वाला कर्म करते हो हमेशा। आप चेक करो सब। अगर आपका दुख का भाव हाईएस्ट हो गया, आपकी आंखों से आंसू निकल ही जाएंगे, हाँ या ना? अगर आपका सुख का भाव हाईएस्ट हो गया, आप बहुत सुख के भाव में हो, स्माइल अपने आप चेहरे पे आ जाएगी। आपके शरीर के कर्मेंद्रियों के द्वारा कोई भी जो एक्सप्रेशन हो रहा है, वो परिणाम है आपके भावनाओं का। आपके भाव कितने स्पष्ट हैं, आप चेक कर लो, एक एक कर्म चेक कर लो। चाहे आपके मन में पवित्रता के विचार हो, भावनाएं हो, जब भावनाएं पवित्र होती हैं तो आपसे कोई अपवित्र कर्म नहीं होता। अगर भावनाएं कामुकता की पैदा हो जाएं तो आप चाह करके पवित्र नहीं रह सकते। हर एक भाव, किसी भी चीज के भाव को चेक करो आप। इसीलिए बाबा कहते बच्चे मनसा सेवा सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि जिस दिन मनसा बदल गई कर्मना अपने आप बदल जाएगा। हमारी इंटेंशंस हमारे एक्ट को रिप्रेजेंट करती हैं। हमारे कर्मों को देखकर लोग क्या बोलते हैं, तुम्हारी मनसा का पता चलता है तुम्हारे कर्मों से। तुम्हारी मनसा ही ऐसी थी, तुम्हारी सोच ही ऐसी थी, तुम्हारी सोच में ही खराबी थी, तुम्हारे भावों में ही खराबी थी, तभी तुमने ऐसा किया। कहते हैं नहीं कहते इसे दुनिया में, बोलचाल में बोलते हैं नहीं बोलते हैं वैसे, तुम्हारी तो सोच ही खराब है। कर्म को देख के क्या बोलते हैं, तुम्हारी तो देखते किसको है, कर्म को, और बोलते क्या है, क्या खराब है, सोच। बोलते क्या है, तुम्हारा भाव खराब है। अच्छा, कभी कभी क्या बोलते हैं जब हमसे गलती हो जाती है, आपने कभी देखा है हमसे कोई गलती हो जाए तो हम क्या बोलते हैं, नहीं मेरा ये भाव नहीं था, मुझसे गलती से हो गया। बोलते हैं ना कई बार, मेरा ना ये वाला भाव नहीं था, आपने ना गलत ले लिया, जबकि रियल में भाव वही है, क्योंकि बिना भाव के कर्म हुआ ही नहीं है। बट हम क्या करते हैं, जब हमें लग जाता है और इसको बुरा लग गया होगा तो हम मैनिपुलेट करना शुरू कर देते हैं, नहीं नहीं मेरा कहने का भाव ये नहीं था, इसको ऐसे मत लेना। जब भी आपको जस्टिफिकेशन की जरूरत पड़ रही है, आप झूठ खुद से भी बोल रहे हो और सामने वाले से भी। बहुत सूक्ष्म है ये, इस लेवल तक कोई सोचता नहीं है और इसीलिए कर्म बिगड़ते ही रहते हैं। मैंने अपने आप को बता दूं, <laughs> ये ऐसे ही नहीं आए हैं, मैंने अपने हर कर्म की ना बहुत डीप चेकिंग की है। मैं अपने किसी भी कर्म को साधारण रूप से नहीं देखता हूं, किसी भी कर्म को नहीं देखता हूं। आपको बिलीव नहीं होगा, आजकल तो मेरे साथ ऐसा हो रहा है, अभी अभी थॉट चल रहा है, मैं उसको अभी अभी ही चेक कर रहा हूं, भाई तू ऐसा क्यों चल रहा है, और मुझसे भी वो कंट्रोल नहीं हो रहा होता है। तब मैं बाबा को बोलता हूँ, बाबा ये मैं भी नहीं, मेरे से कंट्रोल ही नहीं हो रहा है, ये मैं नहीं चाह रहा हूं ये एक्ट में आए, पर ये एक्ट में आ रहा है। आप समझ रहे हो मेरी बात को? ध्यान से सुनो इस चीज।
अब आप इस सोच के देखो, परंतु मुझे इतना पता है कि ये मैं क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मैंने बहुत सारी चीजों को ऐसे ही चेक कर करके शुरू में भी कंट्रोल नहीं हो रही थी, फिर दोबारा चेक किया थोड़ी कंट्रोल बढ़ गई, फिर दोबारा चेक किया थोड़ी कंट्रोल और बढ़ गई, फिर चौथी बार चेक किया तो थोड़ी कंट्रोल और बढ़ गई, और जब मैं उसको चेक करता रहा तो एक दिन कुछ कुछ बातों में मेरा पूरा कंट्रोल आ गया है। तो मुझे पता है प्रोसेस वही है, vidhi वही है। अभी एक बात बताता हूं आपको, आपको भूख लगी है, आपको बहुत, मैं प्रैक्टिकल से एग्जांपल दे रहा हूं, आपको भूख लगी है, अब उस भूख को मिटाने के लिए एक कोर मेथड है कि आपको कुछ खाना पड़ेगा, हाँ या ना? आपके शरीर को भूख लगी है तो शरीर की भूख को मिटाने के लिए आपको उसे कुछ खिलाना पड़ेगा, हाँ या ना? हाथ हिला के बताओ, खिलाना पड़ेगा। लेकिन क्या वो जरूरी है कि जिस खाने से आपकी भूख मिट रही है उसी खाने से मेरी भूख मिटेगी? भूख खाने से ही मिटेगी, बट ऐसा तो जरूरी नहीं है कि जिस खाने से मेरी भूख मिटेगी उसी खाने से आपकी भूख मिटेगी। ये बात मैंने क्यों कहा? हम में से हर एक के संस्कारों में अलग प्रकार की कमियां हैं, तो डाइट भी हमें वैसी ही चुननी पड़ेगी। आपने देखा होगा किसी का डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत खराब होता है तो उसको बोलते हैं भाई तुम फलों पे रहो, उसको बोलते हैं रोटी मत खाना, चावल मत खाना, बोलते हैं ऐसा नहीं बोलते? मैं बड़े प्रैक्टिकल एग्जांपल दे रहा हूं जो रोज आपकी जिंदगी में घटित होते होंगे, ताकि आपको मेरी बात पूरी समझ में आ जाए। होता है ऐसा नहीं होता? होता है। किसी बोलते हैं नहीं तुम तो लिक्विड डाइट पे रहना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हें ना वैसी गरिष्ठ डाइट या कोई भी डाइट और सूट नहीं करेगी, तुम्हें लिक्विड डाइट पे रहना पड़ेगा, सीरियस केस हो तुम, है ना। किसी के लिए बोलते हैं इसे तो कंकड़ पत्थर भी हजम हो जाते हैं। किसी किसी के लिए क्या बोलते हैं, ये तो पत्थर भी खा लेगा तो वो भी हजम हो जाएगा, उसका हाजमा ठीक ठाक है। अब आपने गलती से कंकड़ पत्थर वाले को देखकर, जिसे कंकड़ पत्थर हजम हो रहे हैं, और कंकड़ पत्थर खाने शुरू कर दिए और आप लिक्विड डाइट के लायक हो, क्या होने वाला है आपका? आपकी तो बैंड बज जाएगी। आप तो वो भी जो थे वो भी ना रहे, है ना। हम तो हमारी हालत त्रिशंकु वाली हो जाएगी, ना राम की दुनिया के बचेंगे और ना रावण दुनिया के। इसीलिए बाबा कहते हैं, आपने मुरली में सुना होगा, कोई भक्ति कर रहा है तो तुम्हें उसकी भक्ति छुड़वानी नहीं है, क्योंकि अभी पता ही नहीं है कि उसमें उतनी डाइट को हजम करने की ताकत है भी नहीं। क्योंकि बाबा ज्ञान को भोजन भी कहते हैं ना, कहते हैं, और बाबा ये भी बोलते हैं कि इसको हजम करने के लिए बहुत दम चाहिए। ज्ञान रूपी भोजन को सही से हजम करने के लिए बहुत दम चाहिए, उसके लिए जुगाली करना आना चाहिए। बाबा एग्जाम्पल देते हैं कई बार, जुगाली करना आना चाहिए गाय की तरह, जब वो खाती है जुगाली करती है तब वो पचाती है। मतलब मंथन करना आना चाहिए, मनन करना आना चाहिए। और याद रखना, जिसको चिंतन करना नहीं आता, जिसको मनन करना नहीं आता, जिसको मंथन करना नहीं आता, वो कभी मगन हो ही नहीं सकता। ये स्टेज है। कोई भी चीज चिंतन से शुरू होती है, चिंतन से फिर मनन शुरू होता है, मनन से गहरा मंथन शुरू होता है, और तब आपकी अवस्था मगन तक जाएगी। लेकिन अगर इन स्टेजेस को आपने अंडरस्टैंड ही नहीं किया है, इनको कभी यूटिलाइज ही नहीं किया है, और आप मगन होने का प्रयास कर रहे हैं, 100% आप फेल होने वाले हैं। और तभी कहते रहते हैं हमें अनुभव नहीं होता योग में, थोड़ी देर ही योग लगता है, पूरा टाइम योग नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि आप क्या कोशिश कर रहे हो ना, पहली सीढ़ी पे चढ़ रहे हो, ना दूसरी पे चढ़ रहे हो, ना तीसरी पे, सीधा छत पे। अब वो संभव ही नहीं है, आज तक तो कोई पहुंचा नहीं है। लिफ्ट से भी जाओगे तो आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि लिफ्ट पहले नंबर शुरू हुई और सीधी 8वें नंबर पर पहुंच जाए। उसे भी पहले फर्स्ट फ्लोर, फिर सेकंड फ्लोर, फिर थर्ड फ्लोर, वैसे जाएगी। बट आपने तो बहुत से कोशिश कर रहे हैं, बटन दबाऊं सीधा 8वें फ्लोर पे रुकनी चाहिए, ऐसा होगा नहीं। अगर सबने 8वां बटन दबा रखे हैं तो हर फ्लोर पे रुकना पड़ेगा उसे। और भले ही वो रुके 8वें फ्लोर पे भी, 8वां बटन दबा के भी, लेकिन दिखाएगी जरूर पहला फ्लोर आ गया है, दूसरा फ्लोर आ गया है, तीसरा फ्लोर आ गया है। ऐसा नहीं दिखाएगी सीधा आया और 8वां फ्लोर आ गया है, ऐसा नहीं दिखाएगी। These are practical things. Life में ये ज्ञान मैं बहुत गहराई से समझ पाया इस बात को सोच सोच के, क्यों हमारी दादियां इसको पूरा समझ गईं, क्यों ब्रह्मा बाबा इसको पूरा वो कर गए, क्योंकि उन्होंने इसको पूरा समझने के जितने प्रोसेस होते हैं। एक किताब है अपने ब्राह्मणों की, उसको पढ़ो आप सब, आप सबको बहुत सख्त जरूरत है उस किताब की, राजयोग की vidhi और सिद्धि। ये जगदीश भाई साहब का लिखा हुआ किताब है, ये बहुत पावरफुल किताब है। जब वो सब पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि सचमुच में जब तक हम सारी विधियों से होकर नहीं गुजरेंगे तब तक। अच्छा एक बात सोच के देखो आप, मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं। अभी आपको भूख लगी है बहुत तेज, खाना बनाना है आपको। अब खाना बनाने का आपने सारा प्रोसेस फॉलो कर लिया, आपके पास आटा भी है, चावल भी है, दालें भी हैं, सब सामग्री हैं, बस एक चीज नहीं है जिसका नाम है अग्नि।
कुछ होएगा? <laughs> चलो अग्नि भी है, सारी चीजें हैं, मसाले नहीं है, कुछ होगा खाने का? कुछ टेस्ट आएगा? बन तो जाएगा, बट वो कैसा रहेगा? स्वाद नहीं आएगा। जैसे हम कहते हैं योग तो लगा रहे हैं, इतने दिन से सेंटर पे तो जा रहे हैं, बट कुछ खुशी तो होती नहीं है, है तो दुखी के दुखी। क्यों? मसाले कम है। <laughs> आज से याद रखना, जो ज्ञान के मसाले हैं ना वो भी है नहीं। जो वो शक्तियां हैं, जो वो गुण हैं, वो उनसे अनुभूतियां आएंगी प्रैक्टिकलिटी में। क्यों मैं आपको अभ्यास करा रहा हूं इस प्रेम का? क्योंकि प्रेम वो गुण है जिससे बाकी सब काम आसान हो जाते हैं। आप देख लो दुनिया में जब किसी को किसी से प्यार होता है ना, तो वो हर दर्द सहन कर जाता है। प्यार नहीं बोलूंगा मैं, उसे मोह बोलूंगा बार बार, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप। दुनिया में जो मोह होता है, उस मोह के लिए आदमी सब कुछ कर गुजरता है, हाँ या ना? आत्महत्या तक कर गुजरता है, और तो बात छोड़ दो आप, जिंदगी सेक्रीफाइस कर देता है। इतनी बड़ी चीज है। किसके लिए? मोह के लिए, मोह के लिए। अब आप सोचो, जब मोह में इंसान इतना सहन कर सकता है, तो जब प्रेम, जो आत्मा का ओरिजिनल गुण है, जिस दिन वो जाग गया, तो क्या कुछ भी सहन करना असंभव लगेगा या सहज हो जाएगा? याद रखना, प्रेम वो गुण है जो सहनशीलता को आसान कर देता है। प्रेम वो गुण है जिसमें मर मिटना आसान हो जाता है। मर मिटना शब्द लिख लो इस बात को, जीते जी मरना आसान हो जाता है, जो बाबा बोलते हैं। और जीते जी मरे बगैर स्वर्ग मिलेगा नहीं। तो पहले प्रेम करना सीखना है ताकि मैं आत्मा जीते जी मर सकूं, और जीते जी मरूंगी तभी स्वर्ग में देवता बनने के योग्य बनूंगी, नहीं तो क्षत्रिय रह जाऊंगी, युद्ध की स्थिति में रह जाऊंगी। जहां प्रेम नहीं है वहां युद्ध है, याद रखना इस बात का। जहां प्रेम नहीं है वहां हिंसा है, जहां प्रेम नहीं है वहां घृणा है, जहां प्रेम नहीं है वहां मांगना है, बेगिंग है।
तीन ऐसे दिव्य गुण हैं, अगर ये किसी की जिंदगी में आ जाएं तो बाकी सारे अपने आप आ जाएंगे। जैसे कलर्स में भी लाल, हरा और पीला, इस तरह से तीन कलर मानते हैं कि उनसे फिर बाकी और बहुत सब बन जाते हैं। यहाँ पे तीन हैं, तीन मुख्य गुण हैं, सारे सात गुणों से भी तीन गुण सबसे बड़े मुख्य हैं। पहला है प्यार, दूसरा है शांति और तीसरा है सुख। और इन तीनों का बेस है पवित्रता, प्योरिटी। इन तीनों का भी बेस प्योरिटी है। तो ये चार गुण जिसकी जिंदगी में आ गए, फिर ना शक्ति बचेगी, ना आनंद बचेगा, सब ना ज्ञान, सब आ जाएगा, सब। क्योंकि जब प्यार होता है तो कुछ भी सीखना आसान हो जाता है। किसी के प्यार में आप कुछ भी सीख लेते हो जो आपको ना भी आता हो, हाँ या ना? लोग तो शायर बन जाते हैं, गायक बन जाते हैं, कवि बन जाते हैं प्यार में, हाँ या ना? <laughs> बन जाते हैं ना। किसी का दिल टूटा और वो शायर हो गया, क्योंकि मोह में तो दिल टूट ही सकता है ना, प्यार में तो टूट नहीं सकता। मोह है डिपेंडेंसी, मोह में अप्रूवल की जरूरत पड़ती है, attachment need approval, but love doesn't. प्यार को किसी अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि प्यार में तो देना ही है ना, लेना कुछ है ही नहीं। जब कभी कोई आप किसे प्यार कर रहे हो और आप अगर ये शब्द बोल रहे हो, ध्यान समझना, आप प्यार शब्द बोल रहे हो एक तरफ और फिर दूसरे से कह रहे हो भाई अगर मैं तुम्हारे लिए कुछ कर रही हूं तो मेरी भी तो कुछ एक्सपेक्टेशंस होंगी, तभी सावधान हो जाओ, ये प्यार नहीं मोह है। यदि आप किसी को प्यार दे रहे हो, पहली बात तो दिया ही नहीं जा सकता। ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है कि we can give love to anyone. इससे बड़ा झूठ धरती पे कुछ है ही नहीं। This is the biggest myth, then we can give love and we can take love. ना हम प्यार दे सकते हैं, ना हम प्यार ले सकते हैं, हम प्यार बन सकते हैं। लिख लो इस बात को बड़ा बड़ा। I am love, so be love. I am love, available for all. और दूसरा वाला भी लव है, बस मुझे तो लव बनना है, मेरे लव को देखकर उसका लव जाग जाए। कोई बोलता है I love my self, ये फिर एक बहुत बड़ा मिथ है। मैं तो जब खुद ही लव हूं तो खुद को खुद प्यार कैसे करूं भाई? प्यार प्यार को प्यार कैसे करेगा?
Be love. जो आप हो बस वो बनना है आपको, जो आप नहीं हो उससे मुक्त होना है आपको। आज मैं जब रात को, मैं तो क्योंकि ज्यादा देर सोया नहीं, 1-1.5 घंटे सोया होऊंगा, 2 घंटे सोया होऊंगा हार्डली, और मैं बैठा तो फिर मेरे को बाबा ने उठा दिया, कब से बैठा हूं मैं, और ऐसे बैठे बैठे मेरे को पता क्या आज क्या संकल्प देते हैं बाबा सुबह, कहते बच्चे अगर जिंदगी सीखनी है ना तो छोटे बच्चे से सीखो। ऐसे अंदर में थॉट आ रहा है। मैंने सोचा आज ये क्या आ रहा है, छोटे बच्चे से कैसे सीखो। तो बाबा ने पता क्या याद दिलाई, बचपन में हम सब पढ़ते थे ना, खेलने के समय पे खेलो, सोने के समय पे सो, है ना, क्या सीखा था ना, खाने के समय पे खाओ। और ये बात सिखाते समय क्या कहा जाता था, जिस समय जो काम कर रहे हो उसी को पूरा करो। तो बाबा ने कहा बच्चे जब बचपन में ये वाली बात सिखाई जाती थी तो इसका मतलब ये होता था कि तुम जिस एक्ट में होते हो अपनी स्मृति को उसी एक्ट में स्विच कर लो। तो बचपन में तो हमने सुना और थोड़ा बहुत फॉलो भी किया, पर जितने बड़े होते गए उतने हम मल्टीटास्कर होते गए। खेलने के समय पे भी कुछ और सोचो, खाने के समय पे भी कुछ और सोचो, सोते समय भी कुछ और सोचो, फिर निद्रा, नींद ही नहीं आए, नींद उड़ जाए, मतलब सब कंफ्यूज हो गया, क्योंकि हम भूल गए बचपन की वो बात। खेलने के समय पे खेलो, खाने के समय पे खाओ, पढ़ने के समय पे पढ़ो, बट हम भूल गए वो बचपन का वो मासूम सा पाठ भूले और सब गड़बड़ हो गया। देखो बचपन में हम क्या कहते थे, बचपन में छोड़ दो, बड़े होकर भी हमने ये वाली बात कही है, जब आप ऑफिस से घर आते हो ना तो ऑफिस को ऑफिस में छोड़ के आया करो। कितनी बार माताओं बहनों ने अपने पति से कहा है, कहते हैं ना, जब आप ऑफिस में हो ऑफिस को ऑफिस में रखा करो, घर में आके बॉसगिरी मत दिखाया करो, है ना, वो तुम्हारा वहां हो आप बॉस, घर में नहीं हो। ये होता है ना, होता है नहीं होता? इसका मतलब क्या है, कभी सोचा आपने इसका मतलब क्या है? यदि मैं इस आर्ट को रियल जिंदगी में अपना लूं, केवल इतनी सी आर्ट को, कि जिस समय जो काम करते हैं उस समय वो काम करें, और जब स्थान बदल जाए तो वो एटीट्यूड भी बदल जाए। हमें भगवान ने डिफरेंट डिफरेंट रोल्स क्यों दिए? हमें बाप बनाया, बेटा बनाया, भाई बनाया, किसी को बहन, मतलब एक ही आदमी का ही रोल। एक जगह वो बाप है, एक जगह वो भाई है, एक जगह वो बेटा है, एक जगह वो पोता है, एक जगह वो दोस्त है। लेकिन क्या आप मुझे बताओ, बाप के एटीट्यूड से भाई बन सकता है वो अच्छा?
हेलो, बताओ ना, कोई भी। सब ऐसे बैठे मूर्तियां बन के, कुछ तो हिला हिला करो, कुछ तो बताओ, मेरे को पता चले रिस्पॉन्स हो रहा है कुछ सामने से। हा? आप बताओ, बाप का एटीट्यूड है तो क्या भाई वाला पार्ट प्ले कर सकता है कोई? बेटे वाला पार्ट प्ले कर सकता है क्या कोई? पोते वाला? नहीं। भले ही आप सेम इंसान हो, पर जब आप डिफरेंट रोल्स प्ले कर रहे हो तो आपको अपनी स्मृति का, इसमें बड़ा गहरा राज है, आपको स्मृति का स्विच सेट करना आना चाहिए। अच्छा, जब आपको अपने रोल्स के अकॉर्डिंग स्मृति का स्विच सेट करना आ जाएगा तो जैसे ही आप परमात्मा पिता के पास आके बैठोगे तो आपको पता चल जाएगा कि अब मुझे स्मृति का स्विच कहां स्विच करना है, to the God, to the self. Problem कहां पे आ रही है? हम अपनी जो दुनियावी जिंदगी जी रहे हैं वहां पे हम एक ही जिंदगी में फंस के रह जाते हैं और उससे बाहर नहीं आते। कोई मां बन गई है ना तो वो 24 घंटे मां ही रहती है। किसी की उम्र बढ़ गई है तो बढ़ी हुई उम्र को ही अपना एक एटीट्यूड बना बैठा है। और यही कारण है जो हमें आध्यात्मिक नहीं बनने देते। अब एक और बात देखो, आप कभी भी देखना, जब आप किसी भी चीज की जिम्मेवारी को छोड़ देते हो तो आप हल्का महसूस करते हो या नहीं करते हो? इसका मतलब क्या हुआ कि यदि जिंदगी में मुझे लाइट बनना है, लाइट बनना है, तो मुझे भूलना सीखना है। I need to learn forget. मुझे भूलना सीखना है, मुझे छोड़ना सीखना है। आप पता है जो शिकारी होता है वो बंदर को कैसे पकड़ता है, पता है आपको? मैंने सुनाया कभी? नहीं सुनाया आपको? नहीं। जंगल में बंदर जब शिकारी को पकड़ता है तो वो करता क्या है कि एक सुराई टाइप का सा मटका बनवाता है, बहुत ही पतली, जिसका ऊपर की बॉटल जो नेक है वो पतली होती है, जिसमें हाथ जो है वो अगर खुला होगा तो अंदर जा सकता है, पर बंद होगा तो बाहर नहीं आ सकता। और करता क्या है वो उस मटके में चने डाल देता है। बंदर का सबसे फेवरेट फूड चने। अभी क्या होता है, बंदर आता है, मटके में हाथ डालता है, ध्यान सुनना, मटके में हाथ डालता है, मुट्ठी भरता है। अब हाथ, मटके का गर्दन ऐसी होती है कि हाथ खुला तो चला जाएगा, पर जैसे ही मुट्ठी बंद होगी बाहर निकलेगा नहीं। अब बंदर जो है मुट्ठी बंद करके हाथ बाहर निकालना चाहता है, अब हाथ तो बाहर निकलेगा नहीं, और बंदर इतना लालची होता है कि वो मुट्ठी छोड़ेगा नहीं। क्या नहीं करेगा वो?
मुट्ठी को वो खोलेगा नहीं, जब तक मुट्ठी खोलेगा नहीं हाथ बाहर आएगा नहीं, और लालच में वो मुट्ठी को छोड़ेगा नहीं। अब क्या होगा, शिकारी आता और पकड़ लेता है। ये उस बंदर की कहानी नहीं है, ये हम सारे बंदरों की कहानी है। तभी बाबा कितनी बार मुरली में बोलते, बच्चे भूंगरे चनों के पीछे जीवन बर्बाद कर रहे हैं। बोलते हैं बाबा, नहीं बोलते? सुना है सबने मुरली में? नहीं सुना? हम भी वही बंदर हैं जिसके लिए माया शिकारी, रावण शिकारी ने जाल बिछा रखा है चनों का। अच्छी अच्छी गाड़ियां, अच्छे अच्छे बंगले, अच्छे अच्छे कपड़े, अच्छे अच्छा मीठा मीठा बोलने वाले लोग, जाल बिछ रहा है। अपने अचीवमेंट, अपने स्टेटस, अपनी ईगो, अपना खानदान, अपनी जाति, अपने धर्म, ये सारे चने हैं। अब क्या होता है, इन चनों को हम छोड़ते नहीं और माया हमें नहीं छोड़ती। अब जिस दिन हम आत्मा बन जाएंगे तो मुट्ठी खुल जाएगी, क्योंकि आत्मा की तो कोई मुट्ठी है ही नहीं। समझ आ रही है बात? कुछ कुछ पल्ले पड़ रही है बात, लिंक कर रही है? मुट्ठी खुली मुक्ति मिली, मुट्ठी बंद बंधन शुरू। अब चॉइस आपकी है। इसलिए बाबा हमारी तुलना भी किससे करता है कि बच्चे तुम मैंने मंदिर के लायक बनाए थे, पर तुम बंदर वजह से बन गए। चने छोड़ोगे थोड़ी। और एक और खास बात है, बाबा छुटते नहीं है। अरे छोड़े तो छुटे ना, मुट्ठी खोल तो। मुट्ठी तो पकड़ रखी है, मैं इंजीनियर, मैं डॉक्टर, मैं माँ, मैं फलाना, मैं ढिमकाना, मैं करोड़पति, मैं खानदानी, मैं पंडित जी, मैं राजपूत जी, फलाना जी, ढिमकाना, पता नहीं कितने प्रकार के चने की मुट्ठी बांधी हुई है। और जब तक ये मुट्ठी बंधी हुई है ना मुक्ति मिलेगी ना जीवन मुक्ति। मजा आया? मेरे को तो बहुत आ रहा है अंदर से, है ना। मेरे को लग रहा है क्या बात, बाबा ने क्या टचिंग दी है आज एकदम। क्यों तेजवीर भाई, कैसा लग रहा है आज?
मुक्ति का रास्ता मिल गया आज?
तो बिल्कुल खुल गया, मतलब बिल्कुल क्लियर हो गया सब कुछ। पर कलयुग में बाबा ने कोई बीच का रास्ता नहीं बताया।
<laughs> है ही नहीं,
<laughs>
या तो आर या तो पार।
ऐसा नहीं है मुट्ठी भी बंधी रहे और बाबा भी मिल जाए। अच्छा।
मतलब मिला तो रहेगा। अभी आप सारे ब्राह्मणों को नहीं मिला हुआ, मिला हुआ है, लेकिन बाबा ने एक शब्द बोला है गीता में, बच्चे मैं पूरा उन्हें ही प्राप्त होता हूं जो मुझे यथार्थ पहचानते हैं। और बाप को यथार्थ पहचानने के लिए मुट्ठी तो खोलनी पड़ेगी,
समर्पण करना पड़ेगा
करना पड़ेगा। बिना समर्पण भाव के भगवान नहीं मिल सकता। मुट्ठी तो खोलनी, मंदिर लायक बनना है तो बंदरपना छोड़ना पड़ेगा। और बंदरपना क्या है? मुट्ठी बंधी हुई है।
भक्ति मार्ग में।
और एक खास बात देखो, आप कितने अच्छे से उदाहरण देते हैं, खाली हाथ आए थे, खुले हाथ आए थे, खाली हाथ जाएंगे, और पकड़ के बैठे। मतलब भक्ति मार्ग में भी एग्जाम्पल देते थे, खाली हाथ। और कहानी सुनाते हैं कि सिकंदर जब दुनिया से गया, अपने दोनों हाथ बाहर करा दिए और कहा था कि भाई मेरे हाथ बाहर कर देना और वैद्य बिठा देना, धन संपदा को दिखा देना कि सब यहीं रह गया, मैं कुछ लेके जा रहा हूं, खाली हाथ आया था खाली हाथ जा रहा हूं, खुली मुट्ठी आया था खुली मुट्ठी जा रहा हूं। बट हमने अपनी मुट्ठियां बांध ली, ये मेरा मेरा, ये घर मेरा है, नौकरी मेरी है, डिग्री मेरी है, बच्चे मेरे हैं, कपड़े मेरे हैं, गाड़ियां मेरी हैं, खानदान मेरा है, फलाना मेरा है, ढिमकाना मेरा है, इन्हें मैं कैसे छोड़ दूं, ये तो। और एक बहुत ही लीगल, मैं इसे लीगल क्यों बोल रहा हूं, एक बड़ा ही लीगल बंधन बांधा हमने अपने साथ, जिम्मेवारी। आपको क्या पता भाई जी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपके ऊपर तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं। बहुत से मुझसे ऐसे ही बोलते हैं, जो खासकर घर गृहस्थी वाले बोलते हैं, भाई जी आप पे तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मैंने कहा हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो। मैंने कहा दूसरे का जो दुनिया है वो बड़ी कंफर्टेबल ही दिखती है, बस अपनी ही टफ दिखती है।
कभी मेरी जगह खड़े होकर मेरी वाली जिंदगी जी के देखना, एक दिन भाग जाओगे। लगता है हर किसी की लाइफ के चैलेंज उतने ही बड़े हैं जितना सहन करने की ताकत उसमें है। अगर दूसरे का चैलेंज आपके चैलेंज में जोड़ दिया जाएगा ना, अगर अभी मैं यहाँ पे आप 15-20 लोग हैं, मैं बोलूं कि अपने चैलेंजेस लिख करके मुझे दे दो और मैं उनकी एक जगह डाल दूं, और फिर मैं आपसे बोलूं चुन लो कोई सी पर्ची, तो जब आप दूसरे की पर्ची उठाओगे ना, बोलोगे भगवान ना मेरा वाला ही दे दे वापस, जो है उसमें ही सुखी हूं मैं। झेल नहीं पाएंगे दूसरे का। समझ आ रही है मेरी बात?